राम राम, नमस्ते, जय हिंद साथियों। मैं पवन कुमार एक बार फिर जुड़ा हूं आपसे महम चौबीसी क्षेत्र के गांव बलंबा से। और बड़ी दुखद घटना घटी है गांव बलंबा के अंदर कि एक भाई सतीश जो चांग गांव से यहाँ पर दुकान किए हुए था और उसकी दुकान, उसका रोजगार पल भर में खाक हो गया, राख हो गए वो सपने जिन सपनों को लेकर लगातार दुकान में सामान बढ़ाए हुए ताकि बच्चों का पालन पोषण, भरण पोषण अच्छे तरीके से हो सके। लेकिन अनहोनी को कुछ और ही मंजूर था और शॉर्ट सर्किट से आग लगी और दुकान का बहुत सारा सामान जल के राख हो गया। उन सपनों के ऊपर पानी फिर गया जो बच्चे इंतज़ार में रहते हैं, शाम को पापा आएंगे, दस पैसे लेके आएंगे, स्कूल की फीस भरेंगे या अन्य सुविधा उपलब्ध करवाएंगे। अब ये जो सतीश भाई है, बहुत सालों से, बहुत सालों से इनके पिताजी बहुत साल पहले इस गांव में बलंबा में पहुंचे थे और दो भाई लखू और पंजू जो कि आज़ादी के बाद यहाँ जैसे पहुँचे थे तुरंत इस गांव बलंबा में पहुँच गए थे। और वर्षों सालों साल पुरानी दुकान जो यहाँ पर लोगों के साथ अपनापन भाईचारे के साथ यहाँ रह रहे थे, उनको एक बहुत बड़ा नुकसान हो गया। सतीश भाई हमारे साथ हैं। सतीश भाई एक बात जरा सी,
हेलो,
ये सतीश भाई जो बहुत ही गमगीन है क्योंकि रोजगार चला गया।
चल थोड़ी देर ना नमस्ते, थोड़ी देर ना।
सतीश भाई अड़ा जा। सतीश राम राम भाई।
राम राम।
सतीश भाई नुकसान हो गया, कब पता चला आपको आपकी दुकान में आग लग गई?
ये रात को साढ़े नौ पौने दस बजे से पता लगा, इन्होंने फ़ोन करा था भाई तुम्हारी दुकान में आग लगी।
सतीश भाई एक ही रोजगार और वो ही जल के राख हो गया, कैसे गुजारा होगा?
बस
शब्द नहीं है भाई के पास। भाई बिल्कुल गले भरे हुए हैं और गमगीन है क्योंकि जिसका रोजगार चला जाता है उसके पास सपने नहीं रहते, बिखर जाता है सब कुछ। सतीश भाई कितना नुकसान हुआ होगा लगभग?
भाई लाख सवा लाख के अंदाजा हो गए।
अच्छा भाई बोल नहीं पा रहा, बिल्कुल शब्द नहीं है। और जो दर्शक साथी देखने वाले हैं, सरकार के जो अधिकारी, मैं तो उनसे अनुरोध करूंगा कि एक दया भावना से एक रोजगार बनाए रखने के लिए, ताकि बच्चों का भरण पोषण हो सके, इनको आर्थिक सहायता उपलब्ध करवाई जाए। सतीश भाई आपने फायर ब्रिगेड या पुलिस वगैरह का फ़ोन किया है?
नहीं, नहीं।
नहीं किया?
करना चाहिए आपको, लिखित में कुछ देना एसडीएम साहब को देना चाहिए, ताकि एसडीएम साहब भी हमारी अगर वीडियो देख रहे हों तो इसके ऊपर थोड़ा हा संज्ञान में ले इस मामले को, ताकि इस भाई का गुजर बसर अच्छे ढंग से चल सके। ताई राम राम।
राम राम बेटा।
ताई क्यों कर पड़ोस में रहो हो?
हाँ पड़ोस में रहा बेटा।
तो कब पता चला कि आग लग गई?
बेटा साढ़े नौ बजे पाछा पता चलिया था गाल में और फिर सारी गाल ना आग बुझाई थी, छोटा तो बड्डा था ही।
हम्म हम्म।
और ये तो बाद में चांग करने वाला है और बाद में बुलाया।
इनके पिताजी भी बहुत साल पहले आए थे।
हाँ बहुत साल आड़े कई साल का रहा।
चलो बहुत बड़ा नुकसान हो गया दर्शक साथियों, और नुकसान मैं आपको दिखा देता हूँ। धीरज भाई थोड़ा आगे आ जा। ये ये वो दुकान है जिसके सहारे ये अपना गुजारा चलाए हुए थे, और ये वो लाइन बिजली की जो आई हुई थी केबल, ये यहाँ से शॉर्ट सर्किट की वजह से जो आग लगी है। दुकान के हालात आप देख सकते हैं, बिल्कुल सब कुछ जला हुआ बिखरा हुआ पड़ा है। ये सामान ही नहीं, मैं तो बार बार ये कहूँगा, ये सपने बिखरे हुए पड़े हैं उन बच्चों के जो आस और उम्मीद लगाए हुए बैठे रहते हैं कि पापा जी का रोजगार गांव बलंभा में अच्छे ढंग से चला हुआ है और हम अच्छे तरीके से पढ़ाई कर सकेंगे, अच्छा खाना खा सकेंगे, लेकिन पल भर में सपने राख हो गए। अब ये वो सामान चारों तरफ से दिखा दे धीरज भाई, बिल्कुल दुकान की जगह राख ही राख और पानी ही पानी नजर आ रहा है, क्योंकि हर चीज़ तो जली हुई है। और कुछ सामान अगर गांव वाले ने बचाने की कोशिश करी थी तो वो भीग के खराब हो गया। अब ये देख सकते हैं पूरा का पूरा एरिया में वो सामान भरा पड़ा है। ये वो रैक, ये वो जाली जिसके अंदर सामान रखा जाता है, ये पूरा का पूरा सामान, इन्वर्टर है, बैटरी वगैरह सब कुछ, ये तराजू है, ये सारा का सारा सामान जो है जला हुआ था। अब दर्शक साथियों, हर चीज़ उपलब्ध रहती है, पुराने दुकानदार हैं, जैसे देखिए ये पशुओं के लिए नाल जो देते हैं वो भी सब सिमट के और इकट्ठी हो गई। कहने का मतलब ये है, जहां बच्चे सुबह उठते ही पापा जी से जिद करते हैं कि पापा जी हमें दुकान से कुछ दिला के लाओ, चीज़ खानी है। अब आस पड़ोस के बच्चे भी निराश होकर दुकान की तरफ नजरें गड़ाए हुए बैठे हैं कि हमारे आस पड़ोस में ये हो गया कि जहाँ से हम चीज़ें खरीदते थे वो दुकान जल गई है। बहुत बड़ी हानि हुई है दुकानदार को। और मैं तो ये कहूँगा कि ऐसी हानि जिसकी भरपाई करना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि एक एक चीज़ को जोड़ के चलते हैं, एक एक चीज़ को जोड़ के चलते हैं ताकि भविष्य में काम आए और लगातार रोजगार चलता रहे। राम राम ताई।
राम राम।
ताई नुकसान बहुत हो गया है, क्या कहना चाहोगे कि सरकार ने क्या करना चाहिए?
हाँ नुकसान सरकार ने इसका सहारा लाना चाहिए।
सारा लाना चाहिए ना।
हाँ गरीब आदमी है, तीन इसका बेटी है, एक बेटा, बेटा भी बीमार सारा हुआ है।
अच्छा,
हाँ सारी दुकान का राख होगी भाई, कदे तरह हम तो आए हैं ना जब का आड़े है, इसका बाबू भी पाया था हमने।
बहुत शरीफ आदमी है, बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत शरीफ आदमी है।
धीरज भाई थोड़ा उधर आ जा। सोनू राम राम भाई।
राम राम भाई।
नुकसान बहुत हो गया है, क्या कहना चाहेंगे भाई?
नुकसान तो पाँच छः लाख का हो गया इसका, और करोड़ा दर्द हो गया ये तो। हम दोनों सोचा भाई इसका कुछ प्रशासन के मैंने कहा सहायता करे इसकी भाई। और ये दोनों मान ले अड़े अड़ोस पड़ोस का के इसका तो घना सहारा सतीश का तो, और यो इसका रोजगार था, और ये रोजगार नू नहीं बेरा कुकर किया किस्मत डूबी है बेचारे की। हम तो बस आखिरी यह है कि इसका सहारा लाग जाए, अब प्रशासन इसका देखकर सहारा लावे। पाँच छः लाख का इसका बहुत घना नुकसान हो गया।
गनीमत ये रही है कि सतीश भाई इस दुकान के अंदर सोया करता था, शाम को घर पे चला गया। अगर सतीश भाई यहाँ होता तो बहुत बड़ा नुकसान और हो सकता था।
हाँ हो सकता था, मन मन अंदर ही अंदर वो हो जाए, पता नहीं बेरन पता है उस चीज़ का भाई, धुआं की उस थोड़ा दास दूसरे का होना इसका भी हो जाता, आगे इसके भी लग सके थी। या तो बस मुश्किल से अड़ोस पड़ोसिया तोड़े हैं ताले, जब या मतलब यो थोड़ा मोटा बच रहा सामान जब बच गया यो भी ना, इसकी भी कोई उम्मीद नहीं थी।
बिल्कुल ठीक बात है, माल हानि होगी, जन हानि होने से बच गई। तो सरकार के नुमाइंदे या फिर जो भी आजकल राजनीतिक रूप से बहुत से दानी सज्जन हैं मैदान में, मैं अनुरोध करूंगा कि आप भी इस गरीब दुकानदार सतीश भाई की मदद करिए ताकि ये अपना रोज़गार दोबारा से खड़ा कर सके और अपने बच्चों का गुजर बसर ठीक ढंग से कर सके। और सरकारी अधिकारी अगर इसमें कुछ संभावित मदद हो सके, आर्थिक मदद हो सके, तो उसकी तरफ भी आप ध्यान कीजिएगा। गांव बलंभा में पाना बाजार के अंदर ये सतीश भाई की दुकान है जो जल के खाक हो गई है, क्योंकि सपनों का राख होना, सपनों का टूटना एक बहुत बड़ी बात होती है। वो सपने एक बार फिर आप इनके लिए संजोने का काम करवाइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।